हाई फ्रेंज मैं आपकी दोस्त एक बार फीर से लाई हूँ आपके लिए एक गजब की जानकारिया आगे बढ़ने से पहले अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन पर क्लिक कर नौटिफिकेशन आन कर ल उसकी त्वचा सुंदर आचमकिली हो पर सर्दी अतेही त्वचा की खूपसूरती को छीन लेती है एसे में अब चाहिब ग्लिसरीन को चहरे पर लगा सकते हैं या फिर किसी फेस पैक या फेस-मास्ट में मिला करी शका इस्तेमाल कर सकते हैं आईये हम आपको ग्लिसरीन से त्वचा को हुने वाले फाइदों के बारे में बताते हैं। मॉस्चराइजर अगर अपकी त्वचा पर ज्यादा ठंड में रूखा पनता हो या फिर दान दब्बे हो तो उन्हें हटाने के लिए ग्लिसरीन का मॉस्चराजर बहुत फाइदे मन्द होगा। ग्लिसरीन में कई औशधिय गुण है जिससे अपकी त्वचा मुला, यम और नम दिखने लगती है। इसे अप ग्लिसरीन में एक कॉटन के साथ डुबो कर स्किन पर लगा सकती है। त्वचा की सफारी लिसरीन को त्वचा पर लगाने के लिए गुलाब जल में मिलाकर इस्तेमाल करने से धूल और गंगी को साफ होती है। इसे अप रात को सोते समय लगाना चाहिए। त्वचा को पोशन लिसरीन त्वचा में पानी की मात्रा को संतुलित रखने और पोशन देने में मदद करती है इसी लिए इसे कास्मेटिक्स में इस्तेमाल किया जाता है आप इसे फेस पैक, फेस मास्क वा मॉस्चराइजर में मिला कर लगा सकते हैं त्वचा संबंधी समस्याएं लिसरीन के इस्तेमाल से त्वचा संबंधी समस्याएं दूर होंती है इसी लिए इसका इस्तेमाल रूखीवा खराफ स्किन के लिए बनाई जानी वाली दवाईयों और प्रीम में होता है दाग धब्बे यह आपकी त्वचा के दाग धब्बे और मुहसों को कम करती है इसे दाग और मुहसे वाले स्थान पर लगा कर रगणने से धीरे धीरे निशान कम हो जाते है इसके इस्तेमाल से आप सुंदर और आकरशक दिख सकते हैं तो दोस्तों अगर मेरे द्वारा लाई गई जानकारे अपको अच्छी लगी तो इसे सब्सक्राइब और शेर जरूर करें धन्यवाद